Welcome back guys Pokemon के यार नए नए रीजन आते रहते हैं और हर बार जब भी नया रीजन आता है, हमको नए लेजेंडरी पोकेमॉन्स भी देखने मिलते रहते हैं। तो सारे रीजन में यार अब तक ऐसे ही बहुत सारे लेजेंडरी हो चुके हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग हर एक रीजन में से सबसे ज़्यादा Strongest Legendary Pokemon को देखने वाले हैं। और यहाँ पे मैं बता दूँ लेजेंडरी मिथिकल मैंने दोनों को काउंट किया क्योंकि हाँ देखा जाए तो मिथिकल भी एक टाइप के होते लेजेंडरी पोकेमॉन ही है। तो हाँ मैंने यहाँ पे लेजेंडरी और मिथिकल दोनों को एक ही में काउंट कर रखा है। हम दोनों को ही कंपेयर कर रहे हैं। और ये लिस्ट पूरी तरीके से मेरे ओपिनियन पे होने वाली है। अगर तुम अग्री नहीं करते कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। यहाँ पे अब हम लोग भाई जेन वन यानी कि कैंटो से लेके जेन नाइन पार्लिया तक हर एक रीजन से बेस्ट लेजेंडरी पोकेमॉन देखेंगे। मजा आएगा एंड तक बने रहना। आप स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं कैंटो के साथ में। तो कैंटो के अंदर देखा जाए तो टोटल पांच लेजेंडरी पोकेमॉन्स हैं, जिनमें से तीन तो भाई लेजेंडरी बर्ड ट्रायो यानी कि आर्टिकुनो, मोल्ट्रेस और जैपडोज हैं, फिर एक म्यू और म्यूटू। अब पांचों की भाई पांच बहुत ज़्यादा पावरफुल है, सभी भाई एक से बढ़ के एक है। यहाँ पे अब अगर हम सबसे ज़्यादा पावरफुल की बात करें तो वो मेरे अकॉर्डिंग रहेगा म्यू। अब देखो मुझे अच्छे से पता है एनिमे वाइज अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे यार म्यूटू को भले थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाया गया है कभी कभार, और इसके अलावा स्टैट्स वगैरह वाइज म्यूटू ज़्यादा सही है, लेकिन फिर भी यार मानना पड़ेगा कि म्यू एक्चुअली ज़्यादा पावरफुल है। बिल्कुल जैसे आरसीएस के हम जानते हैं, भले उसके स्टैट्स म्यूटू से ज़्यादा नहीं है, लेकिन हम सबको पता है कि यार आरसीएस म्यूटू से ज़्यादा पावरफुल है और उसके पास मेगा एवोल्यूशन भी नहीं है तब भी। तो वैसे ही म्यू है यार, म्यू भी मतलब बहुत ज़्यादा पावरफुल है, वो म्यूटू से भी नेक्स्ट लेवल है। म्यूटू यार ऑलमोस्ट उसकी टक्कर का है, लेकिन स्टिल उससे थोड़ा सा कम ही पावरफुल है। तो इसी वजह से हम कह सकते हैं म्यू ज़्यादा पावरफुल है, भले ही उसके स्टैट्स ज़्यादा नहीं है। और इवन यार वो एकदम गॉड लेवल वाला पोकेमॉन है, वो ऑलमोस्ट आरसीएस जैसा है भाई, बिल्कुल आरसीएस की टक्कर का पोकेमॉन है। तो मुझे नहीं लगता कि यार म्यूटू ज़्यादा पावरफुल रहेगा म्यू से, भले हमको म्यू की पावर उतनी दिखाई नहीं जाती, बट डेफिनेटली ये बहुत नेक्स्ट लेवल पावर वाला पोकेमॉन है। तो मुझे लगता है कि एंटो में सबसे पावरफुल मैं इसी को रखूंगा। नेक्स्ट यहाँ पे आता है जोटो रीजन। जोटो के अंदर यार सबसे पहले तो जोटो का जो लेजेंडरी ट्रायो है उसके तीन पोकेमॉन राइको, एंटे और सुइकुन, इसके अलावा सिलबी, लूगिया और हो-ओ, ऐसे काफी पावरफुल लेजेंडरी पोकेमॉन्स हैं। सबसे पावरफुल देखा जाए तो यहाँ पे देखो लूगिया और हो-ओ वैसे तो बिल्कुल टक्कर के ही पोकेमॉन है, दोनों की पावर लेवल सेम है बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे लूगिया के पास नया टाइप इफेक्टिवनेस है, क्योंकि लूगिया के जो मूव्स है ना वो यार इलेक्ट्रिक वगैरह, रॉक, ऐसे ऐसे मूव्स भी सीख जाता है जो कि यार फुल एकदम इफेक्टिव रहते हैं भाई हो-ओ के ऊपर। तो हाँ यहाँ पे देखा जाए तो यार लूगिया मात दे देता है हो-ओ को, वरना यार इन दोनों की पावर लेवल ऑलमोस्ट पूरी सेम है, स्टैट्स भी हम जानते हैं सेम है, लेकिन हाँ टाइप इफेक्टिवनेस की वजह से मुझे लगता है लूगिया थोड़ा सा आगे है भाई, उसे थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है। तो जोटो के अंदर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मेरा अकॉर्डिंग रहेगा लूगिया। नेक्स्ट आता है होएन रीजन। होएन के अंदर भाई ग्राउडॉन, कायोग्रे, डिऑक्सिस, जिराची काफी अच्छे अच्छे पोकेमॉन है और लास्ट में रक्वेजा। यहाँ पे तो मुझे लगता भी नहीं किसी को थोड़ा सा डाउट भी होगा यार कौन सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है। ऑब्वियसली यार सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है यहाँ पे अपना रक्वेजा।
रेक्वेजा की पावर लेवल हम जानते हैं, ये पोकेमॉन वर्ल्ड के सबसे टॉप पोकेमॉन में से एक आता है, गॉड लेवल पोकेमॉन में से एक आता है यार ये। ऊपर से इसके पास मेगा एवोल्यूशन भी है, जबकि ऑलरेडी इतना ब्रोकन पोकेमॉन है, उसके बाद भी इसके पास मेगा एवोल्यूशन है, जिसमें आने के बाद तो अलग ही लेवल पर चला जाता है। इसके यार नॉर्मल लेवल वाली पावर इतनी ज़्यादा है कि ये ग्राउडॉन और कायोग्रे को साथ में संभाल सकता है। तो हम समझ ही सकते हैं भाई, ये कुछ ज़्यादा ही नेक्स्ट लेवल पोकेमॉन है, एकदम टॉप के पोकेमॉन में आता है भाई रक्वेजा। और मेगा फॉर्म में जाने के बाद इसके स्टैट्स भी इतने ज़्यादा हो जाते हैं भाई सही में। होएन के अंदर तो सही में किसी को डाउट होना ही नहीं चाहिए, यहाँ पे सबसे पावरफुल सीधा सीधा रक्वेजा ही है। नेक्स्ट आता है सिनो। सिनो के अंदर तो यार बहुत सारे लेजेंडरीज और मिथिकल हैं, इसीलिए यहाँ पे हम लोग जो एकदम टक्कर के उन्हीं को लेते हैं, गिरेटिना, डियालगा, पालकिया और आरसीएस। इन्हीं चारों के बीच में थोड़ी टक्कर है, बाकी तो यार जो है सारे मिथिकल इनके क्लोज भी नहीं आ सकते। अब यहाँ पे देखा जाए तो हाँ पावरफुल सभी काफी ज्यादा है, लेकिन ऑब्वियसली आरसीएस से टक्कर वाला कोई भी नहीं है यार। आरसीएस भाई अलग ही लीग वाला पोकेमॉन है, वो अलग ही नेक्स्ट लेवल है। जैसे मैंने बताया म्यू और आरसीएस ना अलग ही लेवल पे गॉड लेवल पोकेमॉन है यार, ये सही में बहुत ज़्यादा पावरफुल है दोनों के दोनों। आरसीएस भाई बहुत ज़्यादा खतरनाक है, इसके पास मूव्स भी एक से एक है और स्टैट्स वगैरह तो उतना उतना ज़्यादा नहीं है इसके, मतलब अच्छे खासे हैं, एकदम सबसे हाईएस्ट नहीं है पोकेमॉन वर्ल्ड के अंदर, लेकिन स्टिल यार ये बहुत ज़्यादा पावरफुल पोकेमॉन में काउंट होता है। गॉड है ये पोकेमॉन वर्ल्ड का यार सही में। सिनो में तो मुझे लगता है कि हाँ यहाँ पर भी कोई डाउट नहीं रहेगा, सीधा सीधा आंसर यहाँ हम लोग आरसीएस को ही लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे आता है यूनोवा रीजन। यार यूनोवा के अंदर भी बहुत सारे लेजेंडरीज और मिथिकल हैं, लेकिन यहाँ सबसे पावरफुल देखे तो वो टाओ ट्रायो ही रहेगा, यही तीनों के बीच में आपस में टक्कर है। यहाँ पे देखो सबसे पावरफुल देखा जाए ना तो रेशिरम जैक्रोम की जगह वो रहेगा क्यूरैम, क्योंकि यार ये बाकी दोनों से फ्यूज होकर अपना जो फॉर्म बनाता है ब्लैक क्यूरैम या फिर व्हाइट क्यूरैम, उसमें इसकी पावर और भी ज़्यादा गजब हो जाती है। तो मेरे अकॉर्डिंग हाँ यहाँ पे क्यूरैम ही ज़्यादा परफेक्ट रहेगा, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा भाई। इसकी टाइपिंग भी अच्छी है, इसके पावर भी अच्छी है, स्टैट्स वगैरह भी अच्छे है, मूव्स वगैरह भी। ओवरऑल भाई काफी अच्छा खासा पावरफुल सा ये लेजेंडरी पोकेमॉन है और यूनोवा के अंदर शायद सबसे पावरफुल इसी को रखना चाहिए क्यूरैम को। नेक्स्ट आता है कालोस रीजन। कालोस के अंदर सबसे पहले जो ट्रायो है यानी कि ज़ेर्नियस, येवल्टल और जाइगार्ड, तीनों ही काफी पावरफुल हैं। इसके अलावा एक हुपा भी है यहाँ पे जो कि इनकी बिल्कुल टक्कर का है, वोल्केनियन भी है। भाई पावरफुल सभी काफी ज्यादा हैं, लेकिन अगर सबसे ज्यादा देखूँ तो मेरे अकॉर्डिंग वो जाइगार्ड रहेगा। जाइगार्ड इन सबसे थोड़ा सा ऊपर है यार, और खासकर अपने हंड्रेड परसेंट फॉर्म में आ गया एकदम ही नेक्स्ट लेवल बीस्ट हो जाता है भाई वो तो। उसके पास एक से एक खतरनाक मूव है जिससे भाई किसी को भी आराम से वो हरा सकता है। टाइपिंग भी काफी अच्छी है और हंड्रेड परसेंट फॉर्म में भाई डिजाइन भी बहुत ज्यादा मस्त रहता है जाइगार्ड का। ओवरऑल यार एकदम बीस्ट लेजेंडरी पोकेमॉन है और मुझे लगता है कि कार्लोस में कोई भी यार इसके टक्कर वाला तो नहीं है, ये तो ज़्यादा ही अलग लेवल पे है, ये भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो मुझे लगता है कार्लोस में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लेजेंडरी हमें इसी को ही रखना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे आता है अलोला रीजन। अलोला के अंदर यार सबसे पावरफुल देखा जाए तो यही तीन है, अपना सुलगैलियो, लूनाला और नेक्रोजमा, तीनों ही बहुत ज़्यादा खतरनाक है। सबसे पावरफुल देखे तो यहाँ पे वो रहेगा लूनाला, क्योंकि यार ये इनका ट्रायो मास्टर है, हम कह सकते हैं इनमें से सबसे ज़्यादा पावरफुल यही है। ऊपर से इसके बाद इसका अल्ट्रा नेक्रोजमा वाला फॉर्म है भाई, और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। स्टैट्स भी इसके भाई वन ऑफ the highest हो जाते हैं पूरे पोकेमॉन वर्ल्ड के अंदर, बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाता है सही में। डिजाइन वाइज भी यार नेक्रोजमा मुझे काफ़ी पसंद है और पावरफुल भी यार है ये, बहुत ज़्यादा भाई पावरफुल है सही में।
बहुत ज़्यादा खतरनाक है ये। मूव्स भी इसके पास एक से एक है, काफ़ी खतरनाक लेजेंडरी है सही में। और मुझे लगता है कि हाँ अलोला के अंदर यार सबसे पावरफुल यही रहना चाहिए। सोलगैलियो और लुनाला भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन इसके टक्कर के नहीं है, तब भी ये उनसे थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है। नेक्स्ट आता है गलार रीजन। गलार के अंदर भी जिनमें एकदम टक्कर रहेगी वो तो है जैशियन, जेमेजेंटा और एटर्निटस, यही तीनों के बीच में सबसे ज़्यादा टक्कर रहेगी। और वैसे एनिमे के अंदर हमने देखा है कि इन्होंने मिलकर यार हरा भी रखा है एटर्निटस को, लेकिन मत भूलो यार उसमें ऐश के भी पोकेमॉन थे, गो के पोकेमॉन थे, लियोन के पोकेमॉन थे, फिर जैशियन जेमेजेंटा मिले हुए थे, तब जाके हराया था यार। तो मुझे नहीं लगता कि एकदम फेयर तरीके से हराया है, लाइक वन we one में हराते तो थोड़ा ज़्यादा बड़ी बात थी। तो कह सकते हैं मेरे को लगता है एटर्निटस तब भी इनसे ज़्यादा ही पावरफुल है। ऊपर से उसका एटर्नामैक्स फॉर्म भाई, उसके स्टैट्स पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा हैं। तो अगर यार एटर्निटस थोड़ा सही से करे भाई, लड़े एकदम फुल फॉर्म में गुस्से में आके, तो मेरे को लगता है वो खत्म कर ही देगा। तो हाँ मेरे अकॉर्डिंग तो गलार में एटर्निटस ही ज़्यादा पावरफुल है, इन दोनों से ज़्यादा खतरनाक है। और फाइनली यहाँ पे आता है जनरेशन नाइन यानी कि पाल्डिया रीजन। पाल्डिया के अंदर कोराइडॉन और मिराइडॉन में कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, कौन ज़्यादा बेटर है अगर हम देखें तो देखो स्टैट्स वाइज तो ऑब्वियसली दोनों ही सेम है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे कोराइडॉन मिराइडॉन से ज़्यादा बेटर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। डिज़ाइन वाइज भी यार अच्छे खासे हैं दोनों ही, उतना अच्छा तो डिज़ाइन लगा नहीं इस बार के लेजेंडरी का, लेकिन आप पावर वाइज देखें तो कोराइडॉन थोड़ा ज़्यादा अच्छा है मिराइडॉन के कंपेरिजन में, वो ज़्यादा खतरनाक है। तो अगर जेन नाइन का Strongest Legendary Pokemon देखना है तो मेरे अकॉर्डिंग कोराइडॉन सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रहेगा भाई। वो यार मिराइडॉन से थोड़ा ज़्यादा नेक्स्ट लेवल है, थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है। और अगर तुमने पोकेमॉन स्कारलेट एंड वायलेट खेला होगा तो शायद तुम्हें और सही से पता होगा, अगर तुमने खेला है तो कॉमेंट के अंदर ज़रूर बताना। वेल यही थी हमारी आज की वीडियो। तुम लोग मेरे ओपिनियन से अग्री करते हो या फिर नहीं करते, कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। अगर नहीं करते तो अपनी लिस्ट भाई कमेंट सेक्शन के अंदर डाल देना, मैं ज़रूर पढ़ूंगा यार। बाकी वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलूंगा तुमसे ऐसे किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।